Acetic Acid की Reaction Di-Azo-Methan से कराने पर क्या Optane होता है, क्या प्राप्ट होता है, आइए समझते हैं इसका Common Name होता है Acetic Acid, बोले तो Acetic Un और IUPAC Name होता है Atenoic Acid या Atenoic Un अब इसकी Reaction हमें करानी है किस से? C-H2-N2 से, इसका Name क्या होता? देखो जहां से Di-Nitri-Azo-A-Carmen-Methan, तो Di-Azo-Methan या Di-Azo-Methan जैसा आप बोलना चाहो इसकी Reaction करानी है हमें, आप दो कैसे हमें इस Reaction को याद रखना, उसे समझे यहां से जोको Nitrin निकल जाएगी, मैंने निकाल दी N2 बच्या क्या? सर, C-H2, इसके साथ जोड़ दो C-H3, C-O-O, कि लिए एक Hydrogen यह है और एक यह, दो यह है कितने होगा? तीन Hydrogen, तो यह क्या बना? यह बना बेटा आपका Aster C-O-O गुरूप आ गया, इधर भी कारवन, इधर भी कारवन, तो यह क्या बन गया? एक Aster बन गया, Aster, तो हम इस reaction को Asterification बोल सकते हैं, इसमें Aster का formation हुआ है, Aster का निर्मार हुआ है, तो हम इस reaction को Asterification बोल सकते हैं, जी सर बोल सकते हैं, अब देखों इसका नेम क्या होगा? देखों यह होता है Acetate और यह कोण है Methyl? साहिए, Methyl या Methyl जो भी पढ़ना चाहो, तो नेम हो जागा Methyl Acetate, या हम इसे क्या बोल सकते हैं? Methyl यह और Ethenoate यह, तो Methyl लगाते बोल गया, Methyl या Methyl जो भी आप पढ़ते हो, Methyl Ethenoate, तो यह आप यह कहलो, चाहिए कहलो, साहिए? तो इस प्रकार से हम Acetic Acid से क्या बना सकते हैं? एक Aster को, जिसका नाम Methyl Acetate है, या फिर Methyl Ethenoate भी आप इसको बोल सकते हैं, तो आई होप यह Reaction आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी, और हम भी लेंगे आपको इसकी Next वीडियो में.